नमस्कार दोस्तों, आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में बात करेंगे जो यूनिवर्सिटी व कॉलेज के जो छात्र हैं उनके रिजल्ट के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो मिलने वाली है। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखते रहिएगा जिससे आप लोगों को सही जानकारी मिल सके। आप में से बहुत सारे यूनिवर्सिटी छात्रों के और बहुत सारे कॉलेज छात्रों के भारत में बहुत सारे यूनिवर्सिटी, बहुत सारे कॉलेज हैं जिनमें परीक्षाएँ हो चुकी हैं लगभग, और जो छात्र प्रमोट हुए हैं उनका बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं कि सर अब रिजल्ट कब आएगा, रिजल्ट किस डेट को घोषित किया जाएगा, प्रमोट वालों को कब आएगा, जिनकी परीक्षाएँ फाइनल ईयर या सेकेंड ईयर की कराई गई उनका रिजल्ट कब आएगा। तो इसके बारे में आप लोगों को ये हम जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और हाँ, मैं आपको बता दूं, बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जिसमें अभी भी परीक्षाएं चल रही हैं और बहुत सारी यूनिवर्सिटी ऐसी भी जिन्हों जिनमें परीक्षाएं होने वाली हैं। कुछ ही हैं, ज़्यादा नहीं बची हैं और लगभग यूनिवर्सिटी में फाइनल वर्ष की परीक्षाएँ हो ही चुकी हैं और बहुत सारे में तो प्रमोशन हो ही चुका फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर को आप लोगों को मालूम है। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सभी यूनिवर्सिटी छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, खासकर पहले मैं आप लोगों को एक जो वायरल हुआ जो न्यूज़ है, वायरल न्यूज़ है वो मैं बता देता हूँ, उसके बाद मैं रिज़ल्ट के बारे में बात करूँगा। क्योंकि छात्र जो हैं वो स्ट्रेस में आके, यानी कि वो थोड़ा उनको धक्का लगता है कि हाँ अभी तक रिज़ल्ट नहीं घोषित की यूनिवर्सिटी ने, तो उन्होंने यूनिवर्सिटी के छात्र ने या फिर आप कह सकते हैं कॉलेज के छात्र ने बहुत बड़ा एक कदम उठाया है। वो मैं पहले आपको बता देता हूँ, उसके बाद बात करेंगे कि रिज़ल्ट कब तक आएगा। ठीक है, ये देखिए आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर लिखा है कि मुंबई की ओर से एक न्यूज़ आ रही है, इसमें लिखा है कि बीए का रिजल्ट घोषित करो वरना यूनिवर्सिटी को बम से उड़ा दूंगा, ईमेल से धमकी देने वाला छात्र धराया। हम आपको बता दें क्योंकि बीए के जो छात्र हैं, बीए के चाहे हो चाहे बीएससी को चाहे बीकॉम के हों, ठीक है, अगर अभी तक उनका रिजल्ट नहीं जारी किया तो छात्र जो हैं वो तरह तरह के गलत कदम उठा रहे हैं, या फिर आप कह सकते हैं स्ट्रेस में आके, जल्दबाजी में आके कुछ भी बोल देते हैं या कहीं पर कुछ गलत काम कर देते हैं। तो वही एक हादसा हुआ, मैं आपको डिटेल में पढ़ के सुनाता हूँ यहाँ पर क्या हुआ है। आप लोग ऐसी गलती मत करिएगा, ठीक है, कंट्रोल करिएगा अपने आप को। लिखा है कि मुंबई में एक छात्र ने ईमेल भेजकर धमकी दी कि अगर बीए का रिजल्ट नहीं घोषित किया गया तो यूनिवर्सिटी कैंपस को बम से उड़ा देगा। ईमेल के जरिए धमकी देने वाले मिल, धमकी मिलने के बाद पुलिस ने इस मामले की छानबीन शुरू कर दी। बताया जा रहा है कि यह मेल 19 जुलाई को भेजा गया था। हालांकि पुलिस पुलिसिया जांच पड़ताल के बाद मुंबई के कलीना स्थित मुंबई विश्वविद्यालय परिसर को उड़ाने की धमकी वाले कई ईमेल भेजने के बाद एक छात्र को पकड़ लिया गया और बाद में चेतावनी देकर छोड़ दिया गया। पुलिस ने शनिवार को कहा कि उक्त छात्र ने इन ईमेल में बीए, बीकॉम और बीएससी पाठ्यक्रमों के परिणाम जल्द घोषित नहीं किए जाने पर विश्वविद्यालय परिसर को उड़ाने की धमकी दी थी। एक अधिकारी ने बताया कि एमयू के अधिकारियों ने नौ और 10 जुलाई को भेजे गए इन मेल के बारे में बीकेसी पुलिस थाने से संपर्क करने के बाद जांच शुरू की गई। ठीक है, और इसमें लिखा है कि अधिकारी ने कहा कि हमने इस आईपी एड्रेस का पता लगाया जिससे मेल भेजे गए थे और उस छात्र को पकड़ा जिसमें जो इसमें शामिल था। चूँकि ईमेल एक शरारत का हिस्सा शरारत का हिस्सा थे और कुछ भी संदिग्ध नहीं पाया गया, ओके, इसमें बताया जा रहा नहीं पाया गया और इस बात पर भी गौर करने पर इसका असर उसके शैक्षणिक करियर पर पड़ सकता है। हमने उसे चेतावनी देकर छोड़ दिया है, ठीक है। और इसमें बहुत सारी डिटेल में जानकारी अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। इसका तात्पर्य यह निकलता है दोस्तों, मैं आप लोगों को शॉर्ट में बताना चाहूँगा कि काफ़ी दिन पहले छात्रों को प्रमोट करने की बात कही गई थी, कह दी गई थी, तो जिसमें से बहुत सारे छात्र वेट कर रहे थे कि आखिर अब रिजल्ट आएगा, अब रिजल्ट आएगा, तो आखिरकार अभी भी रिजल्ट की कोई सूचना नहीं आ रही थी। तो इसलिए हमें लग रहा है इस छात्र ने बड़ा कदम उठाने की कोशिश की और इन्होंने धमकी दी हो, इन्होंने सोचा कि छात्र ने सोचा कि धमकी देकर हो सकता है रिजल्ट जल्द जारी कर दिया गया, लेकिन सारे अधिकारियों को यानी कि स्कूल कर्मचारियों को उनके माध्यम से I P S I D किसके जरिए से ट्रैक करके छात्र को पकड़ा गया। तो मैं आप लोगों को एक सजेस्ट करना चाहूँगा, सुझाव देना चाहूँगा कि आप लोग ऐसी गलती मत करिएगा। आप अपने यूनिवर्सिटी या कॉलेज से कांटेक्ट कर लीजिएगा कि हाँ सर रिजल्ट कब आएगा, कब तक आएगा, ये सारी जानकारी लीजिएगा, लेकिन ऐसी आप लोग कदम न उठाइएगा जिससे आप लोगों को परेशानी हो सकते हैं। मैं समझ सकता हूँ कि आप लोगों का रिजल्ट डिले हो रहा है, लेकिन हम आप तक time to time update provide करते रहेंगे। जैसे भी किसी भी यूनिवर्सिटी से रिजल्ट आने की संभावना होगी या फिर बताया जाएगा हाँ रिजल्ट आ जाएगा, तो हम आप लोगों को इन्फॉर्मेशन कर देंगे, ठीक है। अब रही इस न्यूज़ की बात ख़त्म होती है, अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर रिजल्ट कब तक आ जाएंगे। तो छात्रों में आप लोगों को सूत्रों के मुताबिक मुझे जानकारी मिली है, मैंने जानकारी की है, तो उन्होंने कहा कि अभी जो छात्र हैं जो प्रमोट हुए हैं उनके सारे रिकॉर्ड मैच किए जा रहे हैं। हालांकि आप सभी को मालूम है टेंथ और ट्वेल्थ वाले प्रमोट हो चुके हैं, जो बीए और फर्स्ट ईयर या फिर आपका बीएससी बीकॉम वाले जो छात्र हैं फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर वाले, उनका प्रोसेस चल रहा है कि उन छात्रों को किस हिसाब से प्रमोट किया जाएगा, उनके पिछले अंक जो हैं पिछले वर्ष के वो आ, मैच किए जा रहे हैं, तो कि उस हिसाब से उनको नंबर मिलेंगे, इसलिए अभी उसमें टाइम लग रहा है। हालांकि जल्द से जल्द ये जैसे कुछ यूनिवर्सिटियों में जो फाइनल वर्ष के जो आ, अभी परीक्षाएँ नहीं हुई हैं, जब तक वो हो जाएंगी, यानी कि लगभग वही पंद्रह से एक महीने के बीच में, यानी तीस दिन के बीच में जैसे ये परीक्षाएं हो जाएंगी फाइनल ईयर वालों की जहां पर बची हैं, जैसे आप लोगों का रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। फिलहाल जैसे भी आएगा रिजल्ट हम आप लोगों को सबसे पहले इन्फॉर्मेशन करेंगे, इसलिए आप लोग हमसे जुड़े रहिएगा। डे बाय डे बाई अब जो प्रमोट हुए हैं छात्र या फिर जिनकी परीक्षाएं हुई हैं उनका रिजल्ट आने की न्यूज़ आती रहेगी डे बाय डे, हम आप लोगों को इन्फॉर्मेशन करते रहेंगे, इसलिए आप लोग एक्टिव रहिएगा। जैसे भी रिजल्ट की घोषणा होती है हम आप तक इन्फॉर्मेशन कर देंगे। आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। इसके अलावा अगर आप भी अपनी यूनिवर्सिटी से संबंधित कुछ जानना चाह रहे हैं तो कमेंट में पूछिएगा। अगर आपको कुछ इस वीडियो में अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा। फिलहाल जैसे रिजल्ट अभी तो नहीं आया है और लेकिन सूत्रों के मुताबिक जो पता मा, मालूम हुआ मुझे वो मैं आप तक इन्फॉर्मेशन कर दिया हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।